दोस्तों क्यों USA, Greenland में अपने 5th Gen F-35 को डिप्लॉई कर रहा है? चलिए समझते हैं। तूली एरबेस, Greenland में लोकेटिट ये एरबेस आक्टिक में अटमोस्ट इम्पॉर्टेंट है। देखे, रीसेंटली रशिया और चाइना, दोनों ही कंट्रीज आक्टिक में काफी अक्टिव हैं। आक्टिक रीजन को टोटल 6 कंट्रीज कंट्रोल करती हैं, नेमली यूएस, कानेडा, डेनमार्क, नौटिक कंट्रीज और रशिया। साथ ही ग्रीनलेंट, जिसको डेनमार्क कंट्रोल करता है, इस रीजन में strategically located है। यहां से रशिया और चाइना से आते हुए बिलिस्टिक मिसाइल्स को easily detect किया जा सकता है। और इसलिए टूली एरवेस में यूएसे ने 5th Gen F-35 को deploy किया है। साथ ही कैनेडा और डेनमार्क दोनों ने F-35 की development में participate किया था। और जल्द ही ये दोनों देश भी इस 5th Gen fighter craft को operate करेंगे। ग्रीनलेंट के हाश environment में ये deployment F-35 की ruggedness को भी show करती है।